Welcome to lecture number 15. Up till now हमने जस्ट मैथमेटिक्स कवर की है जो कि Electromagnetic Theory को पढ़ने के लिए ज़रूरी है। इस चैप्टर से, चैप्टर नंबर टू से हम Electrostatics का आगाज़ करने जा रहे हैं जो कि Electrodynamics की तरफ हमारा पहला कदम होगा, in the sense of physics, not not in the sense of mathematics. So हमने मैथमेटिक्स कर ली है, अब हम Electrostatics की तरफ आ रहे हैं। जब भी हम इलेक्ट्रो का नाम सुनते हैं हमारे माइंड में आते हैं charges, electric fields, potential, potential energy, attraction, electrons, protons, इस तरह की चीज़ें हमारे माइंड में आती हैं। तो हम इन चीज़ों को इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। Electrostatics का मतलब है, electro means charge and statics means at rest. So in this chapter or in this section that comprises of three chapters, that is chapter number 2, 3 and 4, हम चार्जेस को एट रेस्ट पे देखेंगे, वो टाइम में मूव नहीं कर रहे होंगे, ठीक है। तो हम उनको सिर्फ एट रेस्ट पर देखेंगे किस तरह बिहेव करते हैं वो। लेट्स सपोज हमारे पास आ, कुछ चार्जेस हैं जो कि इस तरह स्केटर्ड हैं, डिफरेंट पॉइंट्स पर पड़े हुए हैं। इनको अगर हम नंबर करना स्टार्ट करें one two three four five six seven eight. अब ये मेरे पास कुछ स्केटर्ड चार्जेस पड़े हुए हैं Q one, Q two, Q three and so on. अब हम करना क्या चाह रहे हैं, हम यहाँ पर एक प्रॉब्लम सॉल्व करना चाह रहे हैं कि ये डिफरेंट चार्जेस हैं मेरे पास, अगर मैं कोई और चार्ज कोई और चार्ज इनके पास लेकर आऊँ, ये जो मैंने एक चार्ज ड्रॉ किया है येलो कलर में, let's say it is a test charge Q। अब अगर मैं ये वाला चार्ज इनके करीब लेकर आऊँ तो इस चार्जेस की वजह से इस टेस्ट चार्ज पर क्या फोर्स लगेगी, क्या हम वो फाइंड आउट कर सकते हैं? तो हाँ, इन प्रिंसिपल हम कर सकते हैं। और वो हम कैसे कर सकते हैं कि इसके लिए हम यूज़ करते हैं the superposition principle. Superposition principle कहता है the interaction between any two charges is completely unaffected by the presence of others. इसका मतलब है कि जो फोर्स लग रही होगी टू की वजह से इस क्यू पे, उस पर इस फोर्स का कोई असर नहीं होगा जो वन की वजह से क्यू पर लग रही होगी। इसी तरह जो सिक्स की वजह से क्यू पर फोर्स लग रही होगी, it will be unaffected by the other forces that are originated due to other charges. So हम क्या कर सकते हैं कि इस इस Q टेस्ट चार्ज पर जो टोटल फोर्स होगी F, उसको हम लिख सकते हैं as sum of F one plus F two plus F three and so on. जितने हमारे पास चार्जेस होंगे उन चार्जेस की वजह से जो फोर्स लगेगी टेस्ट चार्ज पर, उन सब के समेशन की वजह से हमारे पास एक रिजल्टेंट फोर्स आएगी, जिसको हम नेट फोर्स या टोटल फोर्स कह सकते हैं, जो चार्ज क्यू पर लगेगी। अब आप देखें कि ऐसा क्यों है कि हम इनको ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। फोर्सेस जो हैं वो वेक्टर्स की फॉर्म में एक्ट कर रही हैं, दे आर डायरेक्शनल। तो लेट्स से कि हमारे पास एक कोई चार्ज यहाँ पर भी पड़ा हुआ है और इस चार्ज की वजह से जो फोर्स इस पर लग रही होगी, यू सी जब हम इनके कंपोनेंट्स ड्रॉ करेंगे तो this is the horizontal component and this is the vertical component, और इसी तरह इसकी वजह से चार्ज टू की वजह से जो कंपोनेंट होगा वो इस तरफ होगा and this will be the component. So in actual हम इनके कंपोनेंट्स को ऐड या सब्ट्रैक्ट करते हैं, on the basis of their direction उनकी स्ट्रेंथ ज़्यादा या कम हो जाती है। तो that's how we are adding forces. So हमने फोर्सेस को तो डिस्कस कर लिया कि फोर्सेस किस तरह से चार्जेस पर एक्ट कर रही हैं और हम उनको किस तरह से ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये फोर्स एक्चुअली है क्या, इसकी स्ट्रेंथ क्या होगी? इसकी स्ट्रेंथ जो है फोर्स की, जो क्यू चार्ज पर होगी बाकी सारे क्लस्टर ऑफ चार्जेस की वजह से, वो हम Coulomb's Law से फाइंड आउट कर सकते हैं। And Coulomb's law tells us the force on one charge Q equals one over four pi epsilon naught Q test charge Q over r square and in the direction of r. हमारे पास यहाँ पर जो एप्सिलॉन नॉट है ये परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस है। हम इस इक्वेशन से भी इस परमिटिविटी के जो यूनिट्स हैं वो निकाल सकते हैं। हमें पता है कि जो फोर्स है उसका यूनिट क्या है, न्यूटन। ओके, हमें न्यूटन का पता है कि इसका यूनिट न्यूटन है। हमें चार्ज का पता है कि अगर हमारे पास क्यू भी एक चार्ज, स्मॉल क्यू भी एक चार्ज है, कैपिटल क्यू भी एक चार्ज है, तो ये हमारे पास कूलम स्क्वायर आ जाएगा यहाँ पर। और हमें पता है कि जो आर है इट इज़ डिस्टेंस, तो इसका हमारे पास मीटर स्क्वायर आ जाएगा। और यहाँ पर हमारे पास वन ओवर एप्सिलॉन नॉट है जिसके हमें जो यूनिट्स हैं वो फाइंड आउट करने हैं। तो हम यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं कि एप्सिलॉन नॉट के जो यूनिट्स होंगे वो coulomb square over newton metre square होंगे। इसकी जो वैल्यू है वो 8.85 मल्टीप्लाइड बाय ten raised power minus twelve coulomb square per newton per metre square है। इंस्टेड के हम एप्सिलॉन से से अपने रिजल्ट्स निकालें, ये जो एक कंप्लीट कांस्टेंट है इसको के के इक्वल कर दिया जाता है, that is Coulomb's constant, और इसकी वैल्यू है nine multiplied by ten raised power my positive nine, not minus nine. Okay, so हमने देख लिया कि हमारे पास फोर्स आ गई है जो कि किसी एक चार्ज की वजह से दूसरे चार्ज पर ऐड कर रही है, लेकिन हमने पहले कहा है कि हम इन फोर्सेस को ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, तो इन प्रिंसिपल हमारे पास एडिशन ही होगी Superposition Principle से। सो, अगर हमारे पास अ नंबर ऑफ चार्जेस हैं, देन एफ टोटल एफ और the net force would be equal to F one plus F two plus F three plus and so on. और अगर हम इन फोर्सेस की वैल्यूज़ पुट कर दें तो ये हमारे पास आ जाएगा one over four pi epsilon, सब में हमारे पास कॉमन है, उसके बाद Q one capital Q divided by R one square. अब ये जो आर वन है, आर वन स्क्वेयर है, ये हमारे पास क्या है? ये हमारे पास दिस वेक्टर है आर वन, इसका हम स्क्वायर ले रहे हैं। उसके बाद हमारे पास जो सेकंड फोर्स है that is due to Q two on capital Q test charge, और उसकी जो मैग्नीट्यूड है, जो डिस्टेंस है वो आर टू स्क्वायर है। So this is our R two और इसका हम स्क्वायर लेंगे। और यहाँ से आप देखें कि हमारे पास इनके डायरेक्शन वेक्टर्स आ रहे हैं, आर वन की डायरेक्शन में, दिस इज़ आर टू की डायरेक्शन में, एंड देन हम क्यू थ्री भी लिख सकते हैं, Q three multiplied by test charge Q R three square in the direction of R three and so on. हम इनको ऐड करते जा सकते हैं। इन दी एंड हम क्या कर सकते हैं कि हमारे पास हम एक क्वांटिटी को यहाँ पर इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। अब अगर हम इन सब में से टेस्ट चार्ज क्यू को कॉमन ले लें, this is Q and we are left with one over four pi epsilon naught, और हमारे पास ये सारी ब्रैकेट वाली टर्म आ जाएगी Q one over R one square R one direction plus summation जो भी हमारे पास रेस्ट ऑफ द चार्जेस हैं। ये जो क्वांटिटी है इसको हम इलेक्ट्रिक फील्ड का नाम देते हैं। जो फोर्स है वो चार्ज पर लग रही है ड्यू टू इलेक्ट्रिक फील्ड। तो हम फोर्स को डिफाइन करते हैं, force on charge Q is equal to the charge Q multiplied by total electric field that is due to the bunch of charges present over there. So हम हमारे पास ये जो ब्रैकेट्स में टर्म है इसको हमने ई के इक्वल कहा है, तो यहाँ से हम इलेक्ट्रिक फील्ड को डिफाइन कर सकते हैं, that would be equal to one over four pi epsilon naught. और जो हमारे पास charge over distance square in the direction of that distance square है, इसको हम समेशन की फॉर्म में लिख सकते हैं, that would be I equals one to N, N means जितने हमारे पास नंबर ऑफ चार्जेस होंगे, क्यू आई, इसका मतलब है हमारे पास नंबर ऑफ चार्जेस हैं one two three four five six up till N, और उसके कोरेस्पॉन्डिंग वो कितने डिस्टेंस पे है हमारे पास वो आ जाएगा उसका डिस्टेंस आर वन, और उसका हम स्क्वायर ले लेंगे R I square, and then that direction component R I hat. तो इस तरह से हम इलेक्ट्रिक फील्ड को डिफाइन करते हैं। हमने इलेक्ट्रिक फील्ड डिफाइन कर दी है फोर्स से स्टार्ट होकर। अब ये इलेक्ट्रिक फील्ड एक्चुअली हमारे पास है क्या? ये इलेक्ट्रिक फील्ड हमारे पास सोर्स चार्ज से हम कह रहे हैं कि जो हमारे पास Q one, Q two, Q three and so on जो सोर्स चार्जेस पड़े हुए हैं ना, उनकी वजह से है। और इस इससे हम देख सकते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो है it is a function of position R के हमारे पास वो जो चार्ज है वो किस जगह पर पड़ा हुआ है, क्योंकि हमने देखा है कि हमारे पास जो पोजीशन वेक्टर है R, it is R dash minus R के जो हमारे पास क्यू की पोजीशन है और जो हमारे पास स्मॉल क्यू की पोजीशन है उसकी वजह से। तो जो आर है एक्चुअली हमारे पास पोजीशन पे डिपेंड कर रहा है या सेपरेशन ऑफ द चार्जेस पे डिपेंड कर रहा है। अच्छा, अब हमारे पास हमने इसको इंडिपेंडेंट ऑफ एनी ओरिजिन कर दिया है। हमारे पास कहीं भी बंच ऑफ चार्जेस होंगे, एक टेस्ट चार्ज हम उसके पास लेकर जाएंगे और हम उनके डिस्टेंसेस मेजर करेंगे, डायरेक्शंस मेजर करेंगे, and then we can find out कि हमारे पास कितनी फोर्स हो फोर्स लगेगी उस चार्ज पे। हम फोर्स से स्टार्ट हुए हैं और हमने इलेक्ट्रिक फील्ड डिफाइन कर दी है, लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड को हमें एक फ़िज़िकल क्वांटिटी की सेंस में इमेजिन करना चाहिए कि it is a vector quantity. इसका मतलब ये है कि दो electric field lines from the same source, let's say कि ये हमारे पास जो पॉजिटिव चार्ज होता है ये हमारे पास सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, तो ये जो Electric Fields होंगी ये कभी भी एक दूसरे को क्रॉस नहीं करेंगी। These are vectors.
and they are radially pointing outwards. तो एक एक चार्ज से जो Electric Fields निकलेंगी वो कभी भी अपने आप को इंटरसेक्ट नहीं करेंगी। They go always radially outward from charges and inward into the electrons that are the negative charges. तो हम इसको एज ए फिजिकल सेंस में देखेंगे कि हमारे पास ये जो एक चार्ज पड़ा हुआ है ये Electric Fields की मदद से कुछ इंफॉर्मेशन सेंड कर रहा है दूसरे किसी चार्ज पर इन Electric Fields की वजह से। और information let's say it is a force, तो वो फोर्स कितनी ज़्यादा होगी वो डिपेंड करेगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड की स्ट्रेंथ कितनी ज़्यादा है एट दिस पॉइंट क्यू। और वो जो इलेक्ट्रिक फील्ड की स्ट्रेंथ है वो हम मेजर करते हैं कि हमारे पास इस area electric field lines per unit area के हम अगर ये सर्कल ड्रा करें इसके राउंड तो उसका जो एरिया होगा, स्फीयर का जो एरिया होगा, उस एरिया में से कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकल रही हैं वो हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ होगी। और वो हमें फिर इन टर्न बताएगा कि चार्ज के ऊपर कितनी फोर्स लग रही है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड को एज ए फिजिकल एंटिटी हम डील करेंगे। सो, हमें इस इक्वेशन से ये पता चलता है कि जो हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड है, electric field will be there even for just one single charge. अगर हमारे पास दो चार्जेस नहीं हैं कि हम देखें कि वाकई इलेक्ट्रिक फील्ड है या नहीं है, वी नाउ नो कि electric field must be there whenever we have a charge. और वो क्या, वो किस पे डिपेंड करेगी? वो आर पे डिपेंड करेगी। अब हम आर किस तरह से देखेंगे? तो हम हाइपोथेटिकली कह सकते हैं कि लेट से मेरे पास एक चार्ज क्यू यहाँ पर पड़ा हुआ है, मैंने इसकी वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड है इस पॉइंट पर, that is a point P, इस पे मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड मेजर करनी है। तो हम इस इक्वेशन से, इस फार्मूला से वो इलेक्ट्रिक फील्ड मेजर कर सकते हैं। तो let's let's do an example for for this. This is example 2.1 from Griffith's book and let's do it. So हमारे पास दो चार्जेस हैं Q, जिनके सेम चार्जेस हैं Q, जिनके दरमियान जो डिस्टेंस है वो D है, और उनके सेंट्रल पॉइंट के डायरेक्टली अबव किसी P पॉइंट पे हमने इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड आउट करनी है। ये हमारा क्वेश्चन है। तो हमने कहा कि जो चार्जेस हैं उनसे हमारे पास Electric Fields एमर्ज होती हैं in the form of vectors. तो लेट्स से कि इस चार्ज की वजह से ये एक वेक्टर हमारे पास P में से गुजर रहा है और इस दूसरे की वजह से ये एक वेक्टर हमारे पास P में से गुजर रहा है।
ठीक है। अब हमारे पास जो वेक्टर्स हैं हम उनको रिजॉल्व कर सकते हैं उनके कॉन्स्टिट्यूएंट्स पार्ट्स में। तो इसका जो हॉरिजॉन्टल पार्ट है वो इस तरह हमारे पास टूवर्ड राइट होगा। इसको थोड़ा सा कलर चेंज कर लें। तो ये देखें कि ये जो हमारे पास है रेड में टूवर्ड्स राइट होगा और ये दूसरा जो है ये रेड में टूवर्ड्स लेफ्ट होगा। अब आप देखें कि क्योंकि डिस्टेंस सेम है, इनकी मैग्नीट्यूड सेम है, तो जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है इलेक्ट्रिक फील्ड का वो एक दूसरे को कैंसिल आउट कर रहा है। ऑन द अदर हैंड जब हम वर्टिकल कंपोनेंट को देखते हैं, this is the vertical component of electric field up till point P for for the left charge, and this is the electric field, vertical electric field component due to the right charge up till the point P. अब देखेंगे हमारे पास दोनों की डायरेक्शन जो है वो अपवर्ड है। इसका मतलब है कि Z की डायरेक्शन में हमारे पास जो इलेक्ट्रिक फील्ड कंपोनेंट है वो सम हो रहा है और वो सेम चीज़ का सम हो रहा है। अब वो सेम चीज़ हमारे पास क्या है, हम एंगल डिफाइन कर सकते हैं कि ये जो एंगल है ये हमारे पास थीटा है। अगर ये हमारे पास एंगल थीटा है, this is hypotenuse, this is opposite and this is adjacent. तो हम यहाँ से देख सकते हैं कि जो हमारे पास z होगा, जो डिस्टेंस z होगा वो हमारे पास उसकी वैल्यू क्या होगी, वो हम कॉस थीटा से निकाल सकते हैं, बिकॉज वी अब जो हमारे पास let's say this is electric field component, right. तो हमारे पास इसकी जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, अगर ये हम एंगल थीटा ले रहे हैं तो this will be E cos of theta, right. तो यहाँ से हम लिख सकते हैं हमारे पास जो टोटल हमारे पास जो होगा वो this one and this one, इन दोनों का सम होगा, then it will be two E cos of theta. And we know that for just one charge, for the same charge Q, हमारे पास जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो हमारे पास one over four pi epsilon naught Q over R square होती है। This is our R square, ठीक है, in the direction of R. तो हम उसका कंपोनेंट रिजॉल्व करके कॉस थीटा लिख रहे हैं कि ये हमारे पास कॉस थीटा हो जाएगा। कॉस थीटा वाली डायरेक्शन में जो उसका कंपोनेंट है वो हमारे पास सिर्फ बचेगा इन इन जेड डायरेक्शन। अब हमारे पास जो कॉस थीटा है वो हम निकाल सकते हैं। तो cos theta would be equal to z over r, और हमारे पास जो आर स्क्वेयर है वो हमें पता है, r square would be equal to this square and this z square, और उनका हमारे पास स्क्वायर रूट आ जाएगा। Then r would be equal to z square plus d by two whole square. Pythagoras theorem से हमने ये लिख लिया है। अब हमारे पास r की वैल्यू भी आ गई है, z का भी हमें पता है, तो हम इलेक्ट्रिक फील्ड जो है at point P in the direction of z उसको हम लिख सकते हैं two one over four pi epsilon naught. Now we know we know the value of Q charge, R की वैल्यू हमें पता चल गई है, तो that would be z square plus d by two whole square, and we know that from here cos theta is z over r, तो इसकी जगह हम z over r put कर लेंगे और r की वैल्यू हमें पता है that is z square plus d by z square और whole 1 by 2. Now this is, these two are same, these are r हमारे पास, तो हम इनको इकट्ठा कर सकते हैं। E at z would be equal to 1 over 2 pi epsilon naught q over, अब देखें हमारे पास यहाँ पर क्या आ रहा है, z square plus d by z whole power 3 by 2, because this is power 1 and this is power half. तो जब हमारे पास सेम बेस है, पावर्स डिफरेंट हैं, तो हमारे पास जो पावर्स हैं वो ऐड हो जाती हैं, 1 plus half equals three by two. और ये हमारे पास किस डायरेक्शन में है, ये हमारे पास z डायरेक्शन में है। ये वाला z यहाँ पर इसके साथ मल्टीप्लाई होगा and in the direction of z। तो ये हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड है z डायरेक्शन में किसी भी आर्बिट्रेरी p पॉइंट पे। वो p पॉइंट जहाँ पर भी होगा वो हमारे पास z की वैल्यू होगी, वो हम इनपुट देंगे और हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगी अलोंग z एक्सिस। अच्छा, अब हम ये हमने एक जनरल फॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड की फाइंड आउट की है in the direction of z। इसमें एक बड़ी इम्पोर्टेंट और मज़ेदार सी चीज़ है, जब आप देखें कि हमारे पास जो इलेक्ट्रिक फील्ड की डिपेंडेंस है वो z और d दोनों पर आ रही है। तो जब हम कोई ऐसा पॉइंट चूज़ करते हैं जो कि कोई ऐसा पॉइंट चूज़ करें जो कि इन चार्जेस से बहुत ज़्यादा दूर हो, तो let's say charges were here और हम P पॉइंट को इससे बहुत ज़्यादा दूर चूज़ कर लें, इस तरह से चूज़ करें कि जो Z है it is much much greater than D। तो जब इस तरह से हमारे पास होगा, हम इन चार्जेस के दरमियान जो डिस्टेंस है हम उसको कंसिडर कर सकते हैं d is nearly equal to zero. और इस केस में हमारे पास जो आ, हमारे पास जो रिज़ल्ट आएगा वो इस तरह से होगा कि ये जो एक बाइन बाइनरी कपल है इन दोनों का, they will act like a single charge. तो ये हमारे पास एक इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है in by deriving in general calculations. तो Electric Fields के लिए यहीं तक था। आगे हम अपनी कैलकुलेशंस में देखेंगे कि यहाँ पर तो हमने डिस्क्रीट चार्जेस को डिस्कस किया है। तो अब हम देखते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड हमारे पास किस तरह से होगी अगर हमारे पास डिस्क्रीट चार्जेस की बजाय चार्जेस कॉन्टीन्यूस हो जाएं। हमने डिस्कस किया है कि हमारे पास इस एक लाइन पर दो चार्जेस पड़े हुए हैं। लेट्स से कि हमारे पास दो नहीं बल्कि इसके हर पॉइंट पे एक एक चार्ज पड़ा हुआ है। Now this is a continuous line charge, इसको हम कहते हैं continuous line charge distribution. अगर हमारे पास कोई सरफेस हो, कोई प्लेन हो और उस पर हमारे पास ये डॉट्स जो हैं ये चार्जेस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो ये हमारे पास कॉन्टीन्यूस चार्जेस पड़े हुए हैं किसी सर्विस सरफेस पे, तो इसको हम कहते हैं कॉन्टीन्यूस सरफेस चार्ज। इसी तरह अगर हमारे पास इस आ, इस सरफेस की बजाय कोई हमारे पास सॉलिड बॉडी हो, लेट्स कि ये है हमारे पास एक क्यूब और इस क्यूब में हमारे पास जो हैं चार्जेस डिस्ट्रीब्यूटेड हैं कंप्लीट बॉडी में। हम इसके अंदर जाएं, इट इज़ अ सॉलिड, और इसमें हमारे पास जो है Charge Density जो है कॉन्टीन्यूस वॉल्यूम चार्ज, इसमें हमारे पास कॉन्टीन्यूस वॉल्यूम चार्ज होगा। इसके लिए हम बजाय के कॉन्टीन्यूस का लफ्ज़ इस्तेमाल करें, इनके लिए हमारे पास कुछ और नेम्स हैं जिनको हम इस तरह से कहते हैं, this is line charge density, अब ये लाइन Charge Density क्या है? लाइन मींस हमारे पास सिर्फ एक एक्सिस है जिस पे हम मूव कर सकते हैं टुवर्ड राइट और लेफ्ट। यस, तो हमारे पास लाइन से मुराद ये है, line is a length, line charge density would be charge per unit length. तो हम इसको चार्ज पर यूनिट लेंथ को हम डिफाइन कर सकते हैं lambda equals Q by L, this is charge per unit length. और अगर हम very small, for a very small length इसको डिफाइन करें तब हम इसका डिफरेंशियल ले सकते हैं and that would be equal to lambda equals d Q by D L, because the ratio would be same, it is a continuous charge density जो कि चेंज नहीं होगी, हम कहीं भी चले जाएं। तो इसको हम लिख सकते हैं D Q equals lambda D L. अब हमारे पास जो इक्वेशन थी हमारी E equals, that is dependent on R, 1 over 4 pi epsilon naught, in summation थी हमारे पास चार्जेस की I to N Q I over R I in the direction of R. अब हमारे पास इंस्टेड के हमने उसको डिस्क्रीट किया, हमने उसको कॉन्टीन्यूस कर दिया है। जब हम उसको कॉन्टीन्यूस कर रहे हैं तो हमारे पास जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी that would become 1 over 4 pi epsilon, this is the same. जो हमारे पास समेशन है कॉन्टीन्यूटी के लिए वो हमारे पास इंटेग्रल में कन्वर्ट हो जाती है। अच्छा, अब हमारे पास क्या था, हमारे पास डी क्यू था हमारे पास, अगर हम इसको कन्वर्ट करें फॉर जस्ट चार्जेस तो ये हमारे पास ये हो जाएगा 1 over R square in the direction of R and D Q summation है। अब अगर हम इसको charge per unit length one length के लिए कन्वर्ट करें तो हमारे पास जो डी क्यू है वो हमने फाइंड आउट किया है, that would be equal to lambda D L, that would go along the length of the of the rod और व्हाटएवर थिंग we have जिस पे हमने लाइन Charge Density डिफाइन की है। तो हमारे पास जो in case of line charges हमारे पास एक लाइन Charge Density हो तो उस केस में हमारे पास जो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी that would be equal to E equals 1 over 4 pi epsilon naught integration lambda of R over R square in the direction of R d L के हमारे पास जो let's let's draw it here कि ये हमारे पास एक रॉड है और इसकी ये जो स्मॉल लेंथ है ये हमारे पास डी एल है। हम चार्ज को जब इस लेंथ को लैम्डा को चार्ज पर यूनिट लेंथ को इस कंप्लीट लेंथ पे इंटीग्रेट करेंगे, ये हमें कंप्लीट चार्ज दे देगा जो इस लेंथ पर मौजूद होगा। देन जो हमारे पास लैम्डा डी एल है ये हमारे पास टोटल क्यू के बराबर आ जाएगा जो इस लेंथ पर मौजूद होगा। अब इनके इंस्टेड ऑफ के हम इसको लेंथ लें, क्यों ना हम इसको ये कहें कि जो हमारे पास स्मॉल चार्ज है वो लेंथ की बजाय एक सरफेस एरिया पर था, तो उसके लिए हम सिग्मा डी ए इंट्रोड्यूस करवा देते हैं। और अगर हम कहें कि नहीं ये सरफेस पर नहीं ये वॉल्यूम था, तो हम डी क्यू को रिप्लेस कर देते हैं रो डी टाउ। अब ये हमारे पास D L rho D A rho D tau क्या है? अच्छा, lambda sigma and rho. Lambda is line charge density, sigma is area charge density and rho is volume charge density. Vary क्या होगी हमारे पास? D L D A D tau. D A D L D tau depend करेंगे हम किस तरह के कोऑर्डिनेट सिस्टम में हैं। हमने अपने मैथमेटिक्स करते वक्त देखा है कि जब हम एक्स वाई जेड में होते हैं तो जो हमारे पास यूनिट लेंथ है डी एल, वो हमारे पास D X in X direction plus D Y in Y direction plus D Z in Z direction होती है। इसी तरह अगर हम एरिया देखें तो in the case of area that would be D X D Y in the direction of D Z Z direction. तो हमारे पास दो डिफरेंस, सो लेट्स से मैं कोई एक एरिया एलिमेंट लिख रहा हूँ तो that would be D X D Y और ये मेरे पास जेड की डायरेक्शन में पॉइंट करेगा एरिया। और in the case of volume मेरे पास जो डी टाउ होगा that would be d x d y d z, it would be a scalar quantity at the end. तो ये हमारे पास जो हैं इस तरह से हमारे पास एरिया एलिमेंट और वॉल्यूम एलिमेंट इसमें इनकॉर्पोरेट हो रहे हैं जब हम line charge density, area charge density और वॉल्यूम Charge Density को लिख रहे हैं। अब ये D A, D L, D A और डी टाउ जो हैं ये स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स के लिए और सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स के लिए हमें गिवन होंगे, या हम कन्वर्जन से कैलकुलेट कर भी सकते हैं, जो कि हमने अपनी प्रीवियस वीडियोस में देखा भी है कोऑर्डिनेट सिस्टम को डिस्कस करते हुए किस तरह हम एक्स वाई जी से सिलेंड्रिकल या स्फेरिकल में जा सकते हैं। तो ये कन्वर्जन पॉसिबल है। तो हमें सिर्फ जिस चीज़ का पता होना चाहिए वो ये है कि अगर हमें कोई Charge Density दे दी जाए, कोई वॉल्यूम लाइन Charge Density दे दी जाए, वॉल्यूम Charge Density दे दी जाए, या हमारे पास कोई एरिया Charge Density दे दी जाए तो हम इलेक्ट्रिक फील्ड किसी पॉइंट पर किस तरह फाइंड आउट करेंगे, तो वो हम इस simple formula E R equals one over four pi epsilon naught integration one over r square, that is a distance between that uh, line of charge or area of charge or volume of charge to the uh, to the point where we want to check the electric field in the direction of that point. और जो हमारे पास यहाँ पर है इंटीग्रेशन वो डी क्यू पर है। अब ये जो डी क्यू है ये चेंज होगा, सिर्फ dq would be change to lambda dl in case of line charge और sigma dA in case of area charge density, and it would change into rho d tau in case of volume charge density. तो हम यहाँ से तीन फार्मूलाज बना सकते हैं। E R would be equal to 1 over 4 pi epsilon naught integration lambda over r square in the direction of r dl. This is for line charge density. और हमारे पास जो वॉल्यूम एरिया Charge Density के लिए आएगा that would be 1 over 4 pi epsilon naught integration of sigma dA over r square in the direction of r. And in case of volume charge density हमारे पास जो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी वो हम इस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं, 1 over 4 pi epsilon naught integration of now rho d tau divided by r square in the direction of r. तो ये हमारे पास तीन फार्मूलाज आ गए हैं in case of line charge, area charge और volume charge density, and this is our general formula जिसको हम इंटीग्रेशन को अगर समेशन की फॉर्म में ले जाएं तो ये हमारे पास डिस्क्रीट चार्जेस के लिए आ जाएगा, और हम समेशन को इंटीग्रेशन में ले जाएं तो हम continuous charge densities like line, area and volume charge densities को डिस्कस कर सकते हैं। तो अगले लेक्चर में हम देखेंगे कि एक्सेप्ट इलेक्ट्रिक फील्ड हम और क्या-क्या चीज़ें निकाल सकते हैं इन इस इलेक्ट्रिक फील्ड के फार्मूला से, except checking the strength of electric field.